अभी हम three x square minus x minus four के शून्य ज्ञात करना सीखेंगे। तो दोस्तों यहाँ पे आपको दिया है three x square minus x minus four. देखिए शून्य ज्ञात करने के लिए आप फर्स्ट स्टेप क्या करेंगे, इसके फैक्टर करने हैं। सेकंड स्टेप जो फैक्टर आएंगे ना उनको इक्वल टू जीरो रखेंगे और उससे आपके पास यहाँ पर एक x की वैल्यू आएगी और वही वैल्यू आपका क्या होगा, इस polynomial का शून्यक होगा। तो देखिए हम इसके फैक्टर करते हैं। फैक्टर करने के लिए दोस्तों मैं आपको एक आसान सी ट्रिक बताना चाहूँगा। क्या करना है आपको, देखिए ये एक्स स्क्वायर है, इसके साथ जो आ रहा है वो आपका एक्स स्क्वायर का गुणांक है, ये x है, इसके साथ आपका जो आ रहा है वो x का गुणांक है और ये लास्ट जो टर्म है ये आपका अचर पद है। ठीक है, पहले तो आपको ये जानकारी होनी चाहिए। तो अब हम क्या करेंगे, जो एक्स स्क्वायर का गुणांक है कितना है तीन, इसका हम गुणा कर देंगे जो अपना अचर पद है कितना है माइनस चार। देखिए इसको अपने चिन्ह के साथ ही लेना है, तो कितना आ गया आपका दोस्तों, आपका माइनस का बारह आ गया। अब देखिए माइनस बारह के हम गुणनखंड करेंगे तो आपके पास क्या आएंगे दोस्तों, दो गुणा दो गुणा तीन और ये सात आपका माइनस का चिन्ह रहेगा। इन गुणनखंड को हमें एक ऐसे तरीके से व्यवस्थित करना है कि इनको जोड़ने पर आपके पास क्या आना चाहिए, यहाँ जो x के साथ गुणाकार है कितना आ रहा है दोस्तों आपका, जब बड़ी संख्या दिखाई नहीं दे रही इसका मतलब कितना है, यहाँ पे एक है, कितना है दोस्तों आपका एक है, वो भी किसका है देखिए माइनस का एक है। ठीक है, तो दोस्तों जैसे हम इन गुणांकों को आप थोड़ा सोचेंगे तो आपको पता लग जाएगा कि इनको यदि हम दो दो गुणांक एक साथ लें और इसका अकेला लें, ठीक है, और माइनस का चिन्ह देखिए यहाँ पे माइनस का संख्या आ रहा है, इसका मतलब माइनस का चिन्ह उन उसके साथ रखना है जो कि गुणा में बड़ा हो रहा हो। दो गुणा दो चार है, ये कितना है तीन, तो चार आपका बड़ा है तीन से, यानी माइनस का चिन्ह हमें किसके साथ रखना है, अपना चार के साथ रखना है और इस तीन को प्लस का रखना है। ठीक है, तो माइनस चार प्लस तीन कितना आ गया, माइनस एक आ गया। और यह भी हमें साथ ही साथ ध्यान रखना है कि ये जो हमने यहाँ पे इस प्रकार से गुणनखंड को लिया है ना, इनको जब आपस में वापस गुणा करें तो वापस आपको क्या मिलना चाहिए, यहाँ जो संख्या है कितना है माइनस बारह, वापस देखिए माइनस बारह मिल रहा है और इनको जोड़ने पर आपका माइनस एक आ रहा है, मतलब ये आपका जोड़ा सही है। अब आप इसको दूसरे शब्दों में ट्रायल कैसे कैसे कर सकते थे वो भी देख लीजिए। ट्रायल आप ऐसे कर सकते हैं, इन दोनों के एक साथ लेते हैं, जैसे दो गुणा तीन कितना आता है छः आता है, और इस माइनस का दो लेते हैं तो आपके पास चार आ जाता, जो कि हमें यहाँ पर चाहिए ही नहीं। और दूसरा क्या कर सकते थे, जैसे इस माइनस के छः को ले लिया और प्लस का दो ले लिया तो आपके पास कितना आता, माइनस चार, वो भी आपको यहाँ पर नहीं चाहिए। तो ऐसे आपके अलग अलग ट्रायल किए जा सकते थे, ठीक है। तो यहाँ पर आप समझ गए होंगे कि इस प्रकार से जब आप तीन चार ट्रायल करेंगे, यदि आप नए बंदे हैं तो उसके बाद आपको कुछ ऐसा रिजल्ट मिला जिसको आ, आ, जिससे कि हमारे पास कितना आ रहा है, माइनस एक आ रहा है, ठीक है। तो इन सबको नहीं लेना। अब दोस्तों यहाँ पर जो माइनस एक है ना, इसकी जगह क्या रखना है, माइनस चार प्लस तीन रखना है। क्या रखना है, माइनस चार और प्लस का तीन रखना है। और यहाँ पर x है तो इसके साथ ही x आ गया और इस तीन के साथ भी x आ गया, ठीक है। अब दोस्तों इन दो को एक साथ लेना है, इन दो पदों को एक साथ लेना है। पहले दो पदों में से हम बाहर कॉमन क्या ले सकते हैं, x को बाहर कॉमन ले सकते हैं। तो यहाँ से तीन एक्स स्क्वायर से x बाहर कॉमन आ गया तो कितना आ जाएगा, तीन एक्स आ जाएगा। चार एक्स से x बाहर कॉमन आ गया तो पीछे कितना आ जाएगा, चार। इन दोनों में से हम एक को बाहर कॉमन लेंगे तो कितना आ गया, तीन एक्स माइनस का चार आ गया। देखिए हमारा टारगेट क्या है, यह पद और यह पद क्या होना चाहिए, सेम होना चाहिए। ये बात विशेष रूप से ध्यान रखें। अब ये और ये सेम है तो इसको हम बाहर कॉमन ले लेते हैं, यानी तीन एक्स माइनस चार को बाहर कॉमन लिया तो यहाँ हमारे पास क्या आ गया, एक्स, और यहाँ पर आपके पास क्या आ गया, एक। अब हम क्या करेंगे, शून्य के लिए, शून्य के लिए क्या करना है, ये जो गुणनखंड आए हैं ना, इनको बराबर में जीरो करना है। क्या करना है, इनको बराबर में जीरो करना है। तो इसका मतलब क्या हुआ, देखिए तीन एक्स माइनस चार बराबर ज़ीरो, यहाँ से आपके पास x का मान कितना आ जाएगा, देखिए माइनस चार को हम इस साइड लेके आएंगे तो प्लस का हो जाएगा। उसके बाद तीन एक्स के गुणा में, जो गुणा में होता है इसको दूसरी साइड लेके आते हैं तो वो किस में आ जाता है, भाग में आ जाता है, यानी x बराबर चार बटे तीन आ गया एक मान। अब जब हम इसको बराबर ज़ीरो लेते हैं, x प्लस एक बराबर ज़ीरो, तो यहाँ से आपके पास x बराबर कितना आ गया, ये प्लस का है, इसको दूसरी साइड लेकर आए तो किसका आ जाएगा, माइनस का आ जाएगा, ठीक है। तो हम लिख देंगे अंतः x बराबर माइनस एक व चार बटे तीन बहुपद के शून्यक है, या केवल हम लिख सकते हैं शून्यक है, ठीक है, ओके। तो इस प्रकार से हमने अपना इस बहुपद के शून्य ज्ञात किए।